एडजस्टमेंट नंबर पंद्रह, मैं बेसिकली कहूँगा interest on loan, और ये एक हिडन एडजस्टमेंट है, इसको मैं रखूँगा हिडन एडजस्टमेंट की कैटेगरी में। नोटिंग के लिए आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आज नंबर अपडेट कर देंगे सबका। पहले हम समझ लेते हैं ये है क्या। जर्नली नॉर्मली आपने क्या देखा है सर, आपको ना एक ट्रायल बैलेंस गिवन होता है, एक डेबिट ट्रायल बैलेंस गिवन है, ठीक है, एक डेबिट है क्रेडिट है। हमने अगर interest on loan लिखा, मान लेते हैं पचास हजार, मान लेते हैं मान लेते हैं पचास हजार है, या आपका एडजस्टमेंट अभी तक क्या सीखा है सर, इस ट्रायल बैलेंस के नीचे जो बातें लिखी होती है उसे हम एक नाम दे देते हैं जो होता है एडजस्टमेंट, और इस एडजस्टमेंट की कितनी एंट्री करते हैं। लेकिन कई बार आपको नीचे ना देके ना जो बात अलग से नीचे बताना होता है वो चीजें ना ट्रायल बैलेंस के अंदर वो ब्रैकेट में कह जाता है। तो अब ट्रायल बैलेंस के बाहर तो नहीं हुआ, ट्रायल बैलेंस के अंदर कहां हो गया, तो इसलिए ये भी किसका पार्ट बन जाता है, ये एडजस्टमेंट का। तो इसलिए इसका नाम मैंने दे दिया हिडन एडजस्टमेंट, जो कि आपको नीचे एडजस्टमेंट में तो नहीं मिल रहा लेकिन ट्रायल बैलेंस के अंदर मिल रहा है। जैसे सर इसमें क्या हो सकता है, अगर हम बात करें तो क्या हो सकता है, एग्जाम्पल के साथ करेंगे, फिर मैं पहले मैं समझाऊँगा फिर मैं इसका ट्रीटमेंट बताऊँगा।
डेबिट मैंने लिखा टेन परसेंट लोन, समझिएगा। कभी भी लोन के आगे जो परसेंटेज लगा होता है ना, वो इंडिकेट करता है इंटरेस्ट रेट को कि सर इस पे दस परसेंट ब्याज हमें देना है, क्योंकि लोन लोगे तो ब्याज तो देना ही होगा। मैंने लिखा टेन परसेंट लोन एक लाख रुपए, तो सर इसका मतलब है इस लोन पे हमें ब्याज देना पड़ेगा। अब लोन पे ब्याज कैसे देना होता है, मान लो ये आपका पूरा साल है सर, साल शुरू होता है आपका एक चार को और एंड हो जाता है हमारा इकतीस तीन को। अगर लोन मैंने इस डेट पे लिया है तो हमें उस पे पूरे साल का ब्याज कैलकुलेट कर लेना चाहिए। लोन अगर मैंने इस डेट पे लिया हो कहीं बीच में तो यहां से यहां तक ब्याज कैलकुलेट होगा। लोन अगर मैं इस डेट पे लूंगा बीच में तो यहां से यहां तक ब्याज कैलकुलेट होगा। लोन अगर मैं एंड में लूंगा तो ब्याज ही नहीं कैलकुलेट होगा। सिंपल सी बात है। यानी लोन आपने कितने दिन अपने पास रखा है, कितने दिन पैसे इस्तेमाल किया, उतने दिन का ही आपको क्या देना है सर, यहां पे उतने दिन का ही आपको ब्याज देना है। बड़ी सीधी सी बात है। तो अगर देखा जाए तो मैंने यहां पे बताया नहीं कि आपको इंटरेस्ट कितना होगा, नहीं बताया जी। तो ऐसे सिचुएशन में आपको अजम्पशन लेना पड़ता है पूरे साल का। कितना देना है आपको, मैंने नहीं बताया तो आपको अजम्पशन क्या लेना है, पूरे साल का। लेकिन अगर मैं ब्रैकेट में लिख दूं कि एक चार दो हजार बाईस, तो इसका मतलब है ये लोन आपने लिया एक चार दो हजार बाईस को, साल हमारा ये है, आपने इस डेट पे लोन लिया, कितने का लिया सर, एक लाख का लोन लिया, तो ब्याज बताओ कितना बनेगा पूरे साल का। यानी अगर कुछ ना बोला जाए, सिर्फ परसेंटेज दे दे तो पूरे साल का, डेट दे दे। अगर मैं इसकी जगह पे डेट को बदल के और ये डेट कर दूं मैं तीस नौ दो हजार बाईस, तो ये क्या बताता है सर, आपने लोन लिया है तीस नौ कहीं साल के मिड में। अब जो ब्याज कैलकुलेट होगा वो यहां से, अब देखो यहां तीन केसेस हो गया, जब कुछ ना दे तब इंटरेस्ट पता है क्या बनेगा सर, इंटरेस्ट बनेगा दस परसेंट के हिसाब से दस हजार। कैसे बना सर दस हजार, एक लाख के ऊपर सीधा टेन बाय हंड्रेड। जब हमें बोल रखा था कि सर हमने लोन इस तारीख को लिया तो सर फिर से इंटरेस्ट कैलकुलेट अगर हम करते हैं तो फिर से दस परसेंट ही कैलकुलेट होगा, जो कि आएगा दस हजार। जब डेट दे रखा था दूसरे बार का, तीसरे केस में क्या होगा सर, दस एक लाख रुपए है, इसका दस परसेंट ठीक है, लेकिन आप ये भी तो देखिए इस्तेमाल तो सर कुछ दिनों के लिए किया है, कुछ महीनों के लिए किया है, तो अब कितने महीने का हो गया सिक्स बाय।
यानी इस वाले पॉइंट से पता है क्या पता लगता है हमें कि जब कभी भी हम इंटरेस्ट निकालेंगे ना, तो इंटरेस्ट निकालते टाइम पे बहुत सिंपल सी बात है, डेट का इंपॉर्टेंट रोल होगा। पहले तो ये समझिए, क्या मैंने कहीं बाहर एडजस्टमेंट लिखा है? नहीं। अगर मैं बाहर एडजस्टमेंट लिखता हूं और मैंने सपोज करो कि यहां पे मैंने कुछ भी नहीं लिखा और मैंने बाहर एडजस्टमेंट में लिख दिया कि लोन टेकन ऑन 30 सितंबर, तो ये वाला एडजस्टमेंट बाहर पता चल गया। और इसी को अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहां लिखा था, इसके अंदर लिखा था। इंटरेस्ट तो निकलेगा आपका, ठीक है ना। अब सर इंटरेस्ट एडजस्टमेंट का पार्ट बनेगा कि नहीं बनेगा, ये मुद्दे की बात है। सबसे पहले तो अभी हमने क्या सीखा, इंटरेस्ट निकलेगा। अगर मैं ये बताता हूं तो इंटरेस्ट कितना आएगा बताइए, 5000 आएगा। कैसे 5000 आया? क्योंकि आप कितने महीने का कैलकुलेट कर रहे हो, 6 महीने का। पूरे साल का कितना है 10,000, और 6 महीने का बनेगा हमारा 5000। 6 महीने का क्यों? क्योंकि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च। सितंबर तो काउंट ही नहीं करेंगे खैर, क्योंकि 30 है। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 6 महीने का ब्याज निकलेगा। अब कई बार क्या होगा, जो बातें मैं बता रहा हूं ना, बाद में मैं आपको ये पीडीएफ दे दूंगा, और जो बच्चे लाइव देख रहे हैं बाद में वीडियो भी देखेंगे, तो वीडियो देखते टाइम पे ना आप इन चीजों को इंश्योर कर लेना कि जो बातें मैं बता रहा हूं लिख नहीं रहा, लेकिन उसे रिकॉर्ड जरूर कर लेना। मान लो मैंने यहां लिखा इंटरेस्ट, सर इसका मतलब क्या हुआ, मान लेते हैं अब ये लाइन नहीं गिवन नीचे, मैंने लिखा इंटरेस्ट। पहले तो ये बताइए इंटरेस्ट को भूल जाइए, इंटरेस्ट ऑन लोन कितने महीने का निकलेगा? पूरे साल का। जब कुछ ना बोला जाए तो कितने टाइम का निकलेगा? तो सर आप एक बार मुझे बता दीजिए इंटरेस्ट बनता कितना है। सर कायदे से देखा जाए तो 1 लाख रुपए का कर्जा है और 10% पूरे साल का निकालेंगे क्योंकि डेट नहीं गिवन, तो कायदे से इंटरेस्ट बनता कितने का है? समझ में आ रही बात आप? लेकिन इसका मतलब है सर 10 में से 2 आपने पेमेंट कर दिया है। इसका क्या मतलब है? 10 में से 2, इसका मतलब आपका जो अभी जो एडजस्टमेंट वाला पार्ट हो जाएगा वो सिर्फ बचेगा 10 का नहीं करेंगे हम, किसका करेंगे? यानी 8000 का हमने पेमेंट नहीं किया तो अब एडजस्टमेंट कितने का बनने वाला है? 8000। पहले बताइए यहां तक कोई डाउट, यहां तक समझ में आ रही है बात आपको?
सर अगर मैं इंटरेस्ट यहां पे 6000 कर दूं तो कितने का एडजस्टमेंट बनेगा? 4 का बनेगा। अगर मैं यहां इंटरेस्ट 10,000 कर दूं तो, तो एडजस्टमेंट बनेगा ही नहीं, क्योंकि जीरो हो गया। ये कह रहा है नीचे एडजस्टमेंट भी बोल दे कि इंटरेस्ट आपका एक साल का निकलेगा, लेकिन आपने चेक कर लिया पहले, यानी सर इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करने से पहले आपको चेक कर लेना है कि ट्रायल बैलेंस में पहले से कितना इंटरेस्ट पेड कर रखा है, फिर उसके बाद कंपैरिजन करके आप बता सकते हो कि कितने रुपए का इसमें एडजस्टमेंट लगने वाला है। समझ रहे हो बात को आप? तो सर इंटरेस्ट के केस में दो जगह हो सकता है ये, और ये हिडन एडजस्टमेंट मैंने क्यों बोला पहले तो आप ये भी समझ लीजिएगा। सर हिडन एडजस्टमेंट मैं इसको इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यहां पे देखेंगे बाहर ट्रायल बैलेंस के कुछ नहीं लिखा हुआ, लेकिन फिर भी देखिए आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट होते हुए भी ये किसका पार्ट बन गया, एक एडजस्टमेंट का पार्ट बन गया। जो ट्रायल बैलेंस में गिवन होगा, जो ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन होगा सर, उसकी तो एक ही एंट्री करेंगे। एक एंट्री कहां जाएगा सर, वो चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड। मेरे वाले एग्जाम्पल को देखते हुए आप बताइएगा कि प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में कितना जाएगा, जो ट्रायल में गिवन है वही जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड। मैं अमाउंट चेंज कर देता हूं, फिर से मैं पुराने वाला अमाउंट लिख देता हूं यहां पे, दैट इज 2000 रुपीज। मैंने लिख दिया यहां पे 2000। तो पी एंड एल के डेबिट में कितना जाने वाला है अमाउंट बताइए सर, 2000 चला जाएगा। एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री, एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री, एडजस्टमेंट में दो एंट्री। सर एडजस्टमेंट में कौन सी दो एंट्री, एक चला जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड, मैं अभी करके भी दिखाऊंगा, और दूसरा चला जाएगा बैलेंस शीट के liability side as outstanding interest, as outstanding interest, as outstanding interest. मान लो मेरा सवाल यही है, इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे सर? मैं आपके सामने एक बना रहा हूं यहां पे पी एंड एल और एक आपके सामने मैं बना के चल रहा हूं बैलेंस शीट, ठीक है। इसी को मैं करके दिखा देता हूं कि कैसे करेंगे। तो ये हो गया हमारा सर पी एंड एल, और ये हो गया सर हमारा बैलेंस शीट। आपको पता है ये क्या है लाइबिलिटी और ये क्या है सर पी एंड एल के अंदर सबसे पहले जो ट्रायल बैलेंस के अंदर दे रखा है उसे लिखेंगे। सबसे पहले लोन है ना टेन परसेंट तो लाइबिलिटी में चला जाएगा एक लाख रुपए, पूरा लिख दिया। ट्रायल बैलेंस के अंदर इंटरेस्ट दे रखा है कितने का, तो पी एंड एल के डेबिट में चला जाएगा। यहां तक समझ में आया? अब एडजस्टमेंट दे नहीं रखा, लेकिन हमें पता चल गया कि भैया इसका इंटरेस्ट जो बनना चाहिए था वो कायदे से देखा जाए तो कितना बनना चाहिए सर, दस हजार बनना चाहिए। अब दस हजार रुपए बनना चाहिए जिसमें से पेमेंट हम दो हजार रुपए का कर चुके हैं, तो आठ हजार रुपए का स्टिल हमें देना बाकी। तो अब जो देखा जाए तो इसके अंदर ऐड कर देंगे आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, ऐड कर देंगे हम क्या सर, आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट कितने, और पी एंड एल के अंदर तो बन गए पूरे दस। दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में चला जाएगा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, और दैट इज आपका चला जाएगा हमारा आठ हजार। समझे कैसे करना होगा आपको? ठीक है, कोई डाउट, कोई परेशानी? यानी अगर आपको डेट भी नीचे दे देता है तो आप डेट के अकॉर्डिंग करोगे। तो अगर मैं इसी के नीचे ब्रैकेट में इसी के अंदर लिख देता, मान लेते हैं तीस नौ दो हजार बाईस, अगर ये लिखता तो टोटल इंटरेस्ट कितना बनना था, पांच। पांच में से कितना दे दिया, कितने का एडजस्टमेंट लगेगा, तीन का लगेगा। बड़ी सीधी सी बात है। उस सिचुएशन में यहां दो लिखता, दो में मैं यहां पे अब आठ ऐड नहीं करता, सिर्फ तीन, और ये तीन कहां उठा कर डाल देता लाइबिलिटी में। समझ में आई बात आपको ये? तो ये था हमारा इंटरेस्ट ऑन लोन की बात करता है ये इंटरेस्ट। किसी को डाउट है तो बताइए, किसी को डाउट है तो बताएं।